आज का हमारा ही मार्ग दर्शन हमारे सभी नव्यूकों के लिए विशेश उपयोगी रहने वाला है हमारे नव्यूकों का ये प्रश्ण होता है कि हम अपने वजन को कैसे बढ़ा सकें हम अच्छे दिखें अकरशक दिखें शरीर में बल बढ़े उर्जा बढ़े क्षमता बढ़े इस प्रकार की स्थती को कैसे प्राप्त कर सकते हैं तो आज के इस मार्ग दर्शन में हम इसी विशेश पर बात कर रहे हैं आज हम आपके साथ तीन महत्वपूर नियम साजा करेंगे जिनकी तरफ आपको ध्यान देना ही होगा अगर आपको सही तरीके से अपना वजन बढ़ाना है इन तीन नियमों के साथ साथ हम कुछ चीजों के योग से आपके साथ एक पेश आजा करेंगे जिसका प्रियोग आपको प्रतिदिन सुभा करना है और ये वजन बढ़ाने में बहुत ही उपयोगी आपके लिए रहने वाला है देखिए वजन दो तरीके से बढ़ाया जा सकता है पहला तो ये कि आप अधिक मातरा में खाना शुरू कर दें भले ही आप जंक फूड फास फूड डबा बन चीजें केक चोकले टादी इस प्रकार की चीजें खा रहे हैं तो भी आपको कैलरी तो मिल ही रही है इससे भी आप आपका वजन बढ़ जाएगा लेकिन ये healthy weight gain नहीं होगा क्योंकि इस से आपके शरीर में fat बढ़ेगा मोटापा बढ़ेगा बल नहीं होगा आलश्य बढ़ना शुरू हो जाएगा skin problem होनी शुरू हो जाएगी और आप अच्छे भी नहीं दिखेंगे तो इस तरीके से हमें वजन नहीं बढ़ाना है हमें वजन बढ़ाना है कि आपके शरीर में manspatia बढ़ें आपके शरीर की क्षमता अच्छी हो योन क्षमताओं पर भी वो प्रभाव दिखें आपके चहरे पर चमक हो आपके शरीर में बल हो उरजा हो इस तरीके से अगर आपको वजन बढ़ाना है तो आप आज के इस मार्ग दर्शन को सजगता पूर्वग देखें यहां पर हम तीन नियम आपके साथ साजा करते हैं सबसे पहला नियम यह है कि आपको व्यायाम करना होगा निरंतर करना होगा सपताह में छे दिन आपको व्यायाम करना है और एक दिन आपको रेस्ट करना ह जो की आपकी muscles की recovery के लिए बहुत ही जरूरी होगा अब हमारे नव्यूकों के ये प्रश्न हो सकते हैं कि हमारे शरीर पर तो ना ही fat है, ना ही manspatia है, ना ही हमारा वजन जादा है तो अगर हम व्यायाम करते हैं, तो क्या वो हमारे लिए ठीक है? तो आप समझें कि जब आप व्यायाम करेंगे तो आपके शरीर में blood का circulation बहतर होगा आपके शरीर के सभी अंग जो हैं, वो बहतर तरीके से काम कर पाएंगे साथ ही साथ, आपके जो पेट के अंग हैं, आपके intestine है, आपका liver है, आपकी pancreas है, stomach है इन सभी अंगों की एक massage हो जाती है, जिससे की इन अंगों की कार्य प्रणाली सुधरनी शुरू हो जाती है, मजबूत होनी शुरू हो जाती है और आपको भूख अच्छे से लगनी शुरू हो जाती है, constipation की समझा रहती है, उससे आपको राहत मिलती है साथ साथ जब आप अच्छा आहार लेंगे, हमने पहले भी बताया है, तो आपके अंधुरूनी जो अंग हैं वो मजबूत होने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि चाहे आपका पेट है, आते हैं, ये सभी मानस्पेशियों से बने हुए हैं, और मानस्पेशियों को मजबूत हो वो आपके शरीर में लगेगा तो आपको व्यायाम निश्चित रूप से करना है व्यायाम का एक प्रभाव ये होगा कि जब आप किसी भी प्रकार की exercise करते हैं चाहे वो हमारे जो traditional दंड आदी के अभ्यास होते हैं वो कर रहे हैं और चाहे आप जिम में जाकर के अभ्यास कर हैं तो उससे आपकी मांस्पेशिया तूटती हैं और जब मांस्पेशिया तूटती हैं तो वहाँ पर नई मांस्पेशिया बनती हैं और आपका शरीर अच्छा बनता है अकरशक बनता है और जब ये मांस्पेशिया तूटती हैं तो इन मांस्पेशियों के सुधार के अगना शुरू हो जाता है तो व्यायाम आपको निश्चित रूप से करना है इससे आपको अनेक फाइदे मिलेंगे पहली बात यह हुई दूसरे स्थान पर आप समझें कि आपको ब्रहमचर्य का पालन करना है आप ब्रहमचर्य का पालन नहीं करेंगे भले फिर आप अच्छा आहार ले रहे हैं अच्छे पोशक तत्व ले रहे हैं उस प्रकार के लाब आपको नहीं मिल पाएंगे तेजी से लाब चाहिए अच्छे लाब चाहिए और ऐसे लाब चाहिए जो की निरंतर स्थाई रूप से आपके साथ रहें आपका शरीर एक बार बन ऊक्षें भी अच्छ से द्वलप अ पाएगidor कि इस्टोस्टेश्ट का आपकी मानसपेशियों में निर्माण में विशेश कार्य होता है विशेश भूमी का होती है तो ब्रहमचर्य का पालन करना है यह क्या नियम होंगे इसके विशह में हमने पहले पर्याप्त मार्दर्षन किया है description में link साजा करवा देंगे वहां से उस playlist को आप देख लेंगे तो उसमें पर्याप्त अमार्दर्षन आपको मिल जाएंगे दूसरा हमारा नियम हुआ तीसरे स्थान पर आपको नींद को बहतर बनाना है हमारा कहने कार्थ यह नहीं है कि आप अधिक सोएं दिन में भी सोते रहें हमारे कहने का अर्थ है कि आप जितनी देर सो रहे हैं उसमें आपकी नींद की गुणवत्ता अच्छी हो नींद की गुणवत्ता को कैसे बढ़ाना है इसके विशे में हमने सनातन हठियोग चनल पर अलग से मार्ग दर्शन किया है उसका लिंक भी हम नीचे साजा करवा देंगे डिस्क्रिप्शन में वहाँ से जा करके देख लें आपको अच्छे लाब प्राप्त होंगे आप अच्छे से सोएंगे नहीं तो फिर से हम वही कहेंगे कि रिकवरी शरीर की नहीं होगी जितना शरीर के ऊपर कार्य आप जागते हुए करते हैं उतना ही शरीर के ऊपर कार्य सोते हुए भी होता है अगर आपको अपने शरीर को बहतर बनाना है और तेजी से अपने शरीर पर अच्छे प्रभाव देखने है तो आपको नीद की गुणवत्ता को बढ़ाना है और अच्छे से नीद लेनी है तो आपको इन तीन नियमों की तरफ विशेश रूप से ध्यान देना है और आहार त बहुत ही अच्छा काम करेगा, बहुत अच्छे फाइदे आपको कुछी समय में दिखाई देंगे, एक महीने के प्रियोग से ही, अब ये जो पे है, इसका प्रियोग आपको सुभा करना है, क्योंकि रात भर में जो भी आपने भोजन किया होता है, संध्या में, वो पच चु करना है, पहली वस्तू के रूप में, अब आप समझें कि इस पे का निर्मान आपको कैसे करना है, आपको 2 अंजीर ले लेने हैं, 4 बादाम ले लेने हैं, और आपको 10 मुनक्के ले लेने हैं, इनको आपको रातरी में पानी में भिगो देना है, सुबह उठकर के आपको बा का अच्छा सोर्स है अंजीर शरीर में बल का वर्धन करने के लिए एक अच्छी उप्योगी वस्तु है आयरुवेद में इसका विशेश वरणन प्राप्त होता है साथ ही साथ ये और जो शारिक बल का अधिक कारे करने वाले व्यक्ति होते वो बादाम को रगड करके गोट करके इसका ही प्रियोग किया करते थे और उनके शरीर में इससे विशेश बलवर्धन होता था तो यहाँ पर आपको जो बादाम का प्रियोग करना है ये भी विशेश उप्योगी है चिया सीड ये anti-oxidant का अच्छा source है साथ ही साथ ही आपके पाचन को भी अच्छा करता है क्योंकि इसमें fiber परियाप्त मात्रा में मिलता है constipation के समश्या में भी ये अच्छा कारे करता है और जो हमने कहा पाचन को ये बहुत ही दुरुस्त करता है बहुत ही उपयोगी है इन सब चीजों के साथ साथ आपको यहाँ पर दो केले ले लेने हैं अब इन सारी चीजों को आपको एक स्थान पर एकत्रित कर लेना है और इसमें जो अन्य तीन चीजों का आपको प्रियोग करना है इन तीनों में से किसी एक चीज का आप प्रियोग कर सकते हैं वो हम आपको कहते हैं पहले स्थान पर आप दूद ले सकते हैं दूसरे स्थान पर आप एक कटोरी दही ले सकते हैं और इसमें थोड़ा सा आप पाने डाल सकते हैं जिससे कि ये आपके पास एक अच्छा शेक के जैसा प्राप्त हो जाए और तीसरे स्थान पर आप coconut water का प्रियोग कर सकते हैं एक ग्लास की मातरा में इन तीनों में से किसी भी चीज का आप इन वस्तूओं के साथ प्रियोग करते हैं तो ये उपयोगी है अब आप देखें कि आपके पास किस चीज की उपलब दता है और अ आपको इन चीजों को ग्राइंड कर लेना है मिक्सी के जार में डाल करके और ये जो आपके पास फिर एक पे तैयार होगा आप समझें कि ये बहुत ही उपयोगी है ये जितनी चीजें हमने आपको यहाँ पर कही है ये विशेश योग है ये सारी चीज जब एक स्थान पर म करेगी. बागी दिन भर में आपका कैसा आहार है इस पर भी हम मार्कदर्शन करें लेकी कैसा, आपको आपको आहार लेना चाहिए, किन चीजों का प्रियूँक करना चाहिए, लेकिन जो हमने ये सुबह आपको कहा, ये आपके शेडीर की पूरती में विशे भुमằy का निभाने वाली वस्तु रहेगी अपेक्षा है ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी और ये भी आप समझ लें के पीछे बताए गए जो तीन नियम हैं उनका अगर आप पालन नहीं करते हैं तो फिर ये चीजें उतनी उपयोगी आपके लिए नहीं रहेंगी तो आपको इन नियमों को अपने जीवन में धारन करना है साथी साथ इस वस्तु का प्रियोग करना है तो बहुत अच्छे लाब आपको प्राप्त होंगे तो आज के लिए आपके लिए हमारा यही मार्ग दर्शन था भविश्य में अन्यम हैतुपूर्ण विश्यों पर मा अंगल कामना आज के लिए इतना ही ओम नमस्षिवाइब